हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू पूजा स्फूर एंड बीटी सीक्रेट्स चलिए फ्रेंड्स आज बनाया जा नैचुरल हेर क्लिंजर यह बहुत ही आसानी से बन जाता है उसके पहले फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकु हम खुद ले सकते हैं यह हमने रीठा लिया है आमला है सिकाकाई और फ्लैक सीड है यह सौसोग्राम हम ले रहा है आप चाहे तो इससे ज्यादा अमाउंट में भी लेकर बना सकते हैं इस सबके बेनीफिट बेनीफिट तो समझे अगर इसे अगर रेगुलर यूज करते हैं हम तो बालों में कोई प्रॉब्लम आएगी ही नहीं यह रीठा में सीड रहता है उसको हम निकाल लेंगे रीठा को सीड निकालकर एक बाल में डाल देंगे और जितने भी इंगेडिय आ कि आँ видео है और इसे ओभरनाय वने को हम रख देंगे यह असानी से मार्केट में मिल जाता है मार्केट में ना भी मिले तो आलाइन तो मिल ही जाता है अब ओंलाइन मंगा सकते हैं इस ओफह ना इंड सो कर लेने के बाद देखिए यह इसका कलर एकदम ब्लैक जैसा हो गया अब चाहे तो आयरेन का बाउल भी ले सकते हैं इसको भी होने के लिए यह हमने एक आयरेन की करहाई ले ली है अब इसमें हम हमारा जो एर क्यों है उसको डाल दे हैं और इसे हम बॉइल करेंगे और बॉइल आने के बाद इसे हम लो फ्लेम पे करके 10 मिनट्स के लिए हम यूज कर सकते हैं लेकिन जो बालों में थोड़ा बहुत कर रहा जाता है तो आसानी से निकलता नहीं है इसलिए हम इसे च्छान कर यूज करेंगे इसे आप हेर डाइ के रूप में यूज कर सकते हैं जैसे वीक में टू टाइमस लगाया थर्टी टू फॉर्टी फाइब मिनेट्स अपने हेर पे रखा और नॉर्मल वाटर से धोलिया इसके बाद सेंबू यूज करनी के ज़ूरत नहीं है और अगर इसे आप सिर्फ हेर क्लि में रख सकते हैं और इसे बाल बहुत ही अच्छा साफ होता है ओके फ्रेंड्स यह रेमेडी अच्छी लगे तो इसे लाइक और जरूर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले बाइफ्रेंड्स